Supreme court ने गुरुवार को कहा कि bulldozer एक्शन देश के कानून पर बुलडोजर चलाने जैसा है। किसी के अपराध में शामिल होने का आरोप उसकी संपत्ति ध्वस्त करने का आधार नहीं हो सकता है। जस्टिस ऋषिकेश रॉय, जस्टिस सुधांशु धूलिया और जस्टिस एस वी एन भट्टी की बेंच ने एक घर गिराने से जुड़ी याचिका पर सुनवाई के दौरान ये टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा कि किसी व्यक्ति ने अपराध किया है तो उसके पूरे परिवार या कानूनी तरीके से बनाए उसके घर पर एक्शन नहीं ले सकते हैं। सितंबर में ये दूसरा मौका है जब supreme court ने bulldozer एक्शन पर नाराजगी जाहिर की है। इससे पहले दो सितंबर को कोर्ट ने कहा था कि किसी केस में व्यक्ति दोषी हो तो ऐसी कार्रवाई नहीं की जा सकती है कि उसका घर गिरा दिया जाए। हाल ही में आपको बता दें कि गुजरात से एक मामला सामने आया जहां नगर पालिका की तरफ से एक परिवार को bulldozer एक्शन की धमकी दी गई थी। याचिकाकर्ता गुजरात के खेड़ा जिले के कंठलाल में एक जमीन का सहमालिक है। उनके खिलाफ एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को एक मामले में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। याचिकाकर्ता के अनुसार एफ I R दर्ज होने के बाद नगर निगम के अधिकारियों ने उसके घर पर बुलडोजर चलाने की धमकी दी। उसने supreme court का दरवाजा खटखटाया। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि आरोपी के परिवार की तीन पीढ़ियां लगभग दो दशकों से उस घर में रह रही हैं। याचिकाकर्ता की दलील पर supreme court ने कहा कि आरोपी के घर खिलाफ अपराध को कानूनी प्रक्रिया के जरिए कोर्ट में साबित किया जाना चाहिए। जिस देश में कानून सर्वोच्च है वहां ऐसी धमकियों को कोर्ट नजरअंदाज नहीं कर सकती है। supreme court ने नगरपालिका अधिकारियों को नोटिस जारी किया और मामले में यथास्थिति बनाए रखने का निर्देश दिया। कोर्ट ने राज्य और नगर निगम से चार सप्ताह के भीतर जवाब मांगा है कि ऐसी धमकी कैसे दे दी आपने। कोर्ट ने कहा अपराध को अदालत में कानूनी प्रक्रिया के जरिए साबित किया जाना चाहिए। कोर्ट ऐसे विध्वंस की धमकियों से अनजान नहीं रह सकता। भारत जैसे देश में ये अकल्पनीय है जहां कानून सर्वोपरि है। कोर्ट ने दो सितंबर को जमीयत उलमा हिंद की याचिका पर सुनवाई की थी। जमीयत उलमा हिंद ने आरोप लगाया था कि बी जे पी शासित राज्यों में मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और bulldozer एक्शन लिया जा रहा है, जिस पर कोर्ट ने एक बार फिर से सख्त रुख अपनाया। कोर्ट ने कहा कि अगर कोई सिर्फ आरोपी है, अपराधी है, तो उस पर कैसे बुलडोजर का एक्शन लिया जाना चाहिए। पिता ने घर बनाया है तो बेटे के दोष की वजह से पिता की मेहनत को क्यों गिराया जाए। कोर्ट ने कहा हम यहाँ अवैध अतिक्रमण के बारे में बात नहीं कर रहे। इस मामले से जुड़ी पार्टियां सुझाव दें, हम पूरे देश के लिए गाइडलाइन जारी कर सकते हैं। किसी का बेटा आरोपी हो सकता है, लेकिन इस आधार पर पिता का घर गिरा देना ये कार्रवाई का सही तरीका नहीं है।
अगस्त दो हज़ार चौबीस मध्य प्रदेश के छतरपुर में पुलिस पर पथराव के आरोपी की कोठी पर एक्शन लिया गया था। मध्य प्रदेश के छतरपुर का मामला आपको याद दिला दें, इक्कीस अगस्त का चौबीस घंटे के भीतर भीतर ही महज बीस हजार स्क्वायर फीट में बना बीस करोड़ रुपए का तीन मंजिला मकान जमीन दोज कर दिया गया। अगस्त की ही बात आपको एक बार फिर से याद दिला देते हैं। उदयपुर का मामला, चाकूबाजी के बाद आरोपी के घर पर बुलडोजर चला। उदयपुर के एक सरकारी स्कूल में दसवीं में पढ़ने वाले एक बच्चे ने दूसरे को चाकू मारकर घायल कर दिया था। इसके बाद पूरे शहर में आगजनी और हिंसक प्रदर्शन हुए। सत्रह अगस्त को आरोपी छात्र के घर पर बुलडोजर का एक्शन भी लिया गया। जून की भी याद दिला देते, उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। बुलडोजर का नाम हो और उत्तर प्रदेश की बात कैसे ना हो। मुरादाबाद और बलिया दोनों ही जगह पर बुलडोजर का एक्शन दिखाई दिया। यहाँ पर अपहरण आरोपी ने अपहरण का विरोध कर रहे महिला के मां और बाप और भाई को ही गोली मार दी थी, जिसके बाद एक्शन लिया गया। लेकिन मध्य प्रदेश की बात करें तो दो साल में बारह हजार बार बुलडोजर का एक्शन लिया गया। कमलनाथ ने इसका ट्रायल किया था और शिवराज ने इसको स्पीड दी और मोहन यादव अब तक इस पर जो है चल रहे हैं। तो दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में तो बुलडोजर ही बुलडोजर एक्शन और राजनीति भी बुलडोजर नाम के शब्द पर होने लगी है। हालांकि कोर्ट ने दूसरे बार दस दिनों के अंदर दूसरे बार इस पूरे मामले में सुनवाई की और कहा कि बुलडोजर का नाम लाना, मकान पर बुलडोजर चलाना का मतलब ये होता है कि सीधे तौर पर कानून पर, संविधान पर बुलडोजर चला देना। इसलिए बुलडोजर एक्शन की ना धमकी दीजिए, ना बुलडोजर का एक्शन लीजिए। अगर कोई दोषी है भी तो उसको उसके तहत उसकी सजा दी जाए, ना कि उसकी संपत्ति को गिराकर सजा दी जाए। आप क्या समझते हैं बुलडोजर एक्शन को लेकर, आपकी राय क्या है? आप जरूर हमें कमेंट कर बता सकते हैं।